आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hello students, तो आज का हमारा क्वेश्चन बोल रहा है when the string on a guitar is tightened its pitch, उसके पिच पे क्या फ़र्क पड़ता है। तो देखो, जब स्ट्रिंग एक guitar के ऊपर टाइट की जाती है तो पहले तो समझो, जब हम guitar को यूज़ करते हैं तो हम उसके स्ट्रिंग्स के ऊपर वाइब्रेशंस प्रोड्यूस करते हैं जिनसे साउंड निकलता है। तो अगर स्ट्रिंग के ऊपर वाइब्रेशंस प्रोड्यूस हो रही हैं तो इसका मतलब उस वाइब्रेशन की फ्रीक्वेंसी का कोई फॉर्मूला होना चाहिए। तो हमें पता है स्ट्रिंग के ऊपर जब वाइब्रेशंस होती हैं उसकी फ्रीक्वेंसी निकालने का तरीका होता है one by two L under root T by nu. ठीक है, ये फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी की बात कर रहा हूँ। ठीक है, इसका कोई मल्टीपल हो सकता है अगर आप किसी और हार्मोनिक की बात कर रहे होगे, पर अभी हम लोग बात नहीं करेंगे हार्मोनिक्स की। क्वेश्चन को सिंपल रखते हैं और डायरेक्टली इस, इस चीज़ के ऊपर फोकस करते हैं। यहाँ पे जो टी आप देख रहे हो ना, ये है टेंशन। तो फ्रीक्वेंसी जो है ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है अंडर रूट ऑफ टेंशन के। इसका मतलब अगर आप टेंशन बढ़ाओगे तो आप फ्रीक्वेंसी बढ़ाओगे। और क्वेश्चन बोल रहा है कि अगर मैंने string on a guitar tight की तो टाइट करोगे तो उसकी टेंशन इंक्रीज करोगे, टेंशन इंक्रीज करोगे तो उसकी फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी। तो फ्रीक्वेंसी से जिस कैरेक्टरिस्टिक के ऊपर साउंड की फ़र्क पड़ता है वो कहलाती है पिच। ठीक है, तो अगर मेरे पास कुछ फ्रीक्वेंसी है तो frequency is directly proportional to pitch, या यूँ बोले पिच जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है फ्रीक्वेंसी के। तो अगर मेरी फ्रीक्वेंसी बढ़ रही होगी तो मेरा पिच में भी इंक्रीज आएगा और मेरी आवाज़ जो है वो थोड़ी सी श्रिल होगी, थोड़ी सी शार्प आवाज़ आने लगेगी। तो हम लोगों को बताना है इसमें क्या फ़र्क पड़ेगा पिच के ऊपर। ऑब्वियसली पिच इंक्रीज करेगी। ऑप्शन में से ऑप्शन नंबर वन हमारा करेक्ट आंसर हो जाता है।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।